कल है सावन का चौथा सोमवार और हर बार की तरह एक दिन पहले ही मैं आपको सावन के चौथे सोमवार की एक एक तैयारी करवा दूंगी। शिव जी की कृपा आपको जरूर मिलेगी। आज आपको सावन के चौथे सोमवार के राशिवार उपाय बताऊंगी। आपको अपनी राशि के मुताबिक कौन से उपाय कल करने हैं आज ही जान लीजिएगा। आज आपको बताऊंगी कि सावन में कौन सा अनाज शिव जी को चढ़ाने से कौन सा संकट दूर होता है। और हाँ, आज ही आपको कल की पूजा भी बताने वाली हूँ। सावन का आखिरी सोमवार बाकी है, आप कोई भी गलती नहीं कीजिएगा। आइए शो की शुरुआत करने से पहले आपको आज का पहला महा उपाय क्या है जल्दी से बता देती हूँ। सवाल क्या है ध्यान से सुनिए। बेसिकली क्या आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है? रोज सुबह नहाने के बाद सूरज को जल अर्पण करें। उस जल में 11 बीज सीड्स लाल मिर्च के डालें और सूर्य भगवान से पैसे वापसी की प्रार्थना करें। इसके साथ ही ओम आदित्याय नमः का जाप करें। कल है सावन का चौथा सोमवार और कल आपको चौथे सोमवार में राशि के हिसाब से कौन से उपाय करने हैं ये आज ही जान लीजिएगा, ताकि कल आपको किसी तरह की कोई भी समस्या ना हो। मेष राशि के लोगों को कल आप लोगों को जल में गुड़ मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए या फिर जल में कुमकुम मिलाकर भी आप शिव जी का अभिषेक कर सकते हैं। शिव पंचाक्षर मंत्र का जाप करें। वृषभ राशि के लोग कल सावन के चौथे सोमवार पर दही से शिव जी का अभिषेक करें। इससे धन की प्रॉब्लम यानी कि फाइनेंशियल इश्यूज सॉल्व होंगे। साथ ही भगवान शिव की स्तुति करें और बिलपत्र भी चढ़ाएं तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के लोग कल गन्ने के जूस से, थोड़े से जूस से भगवान शिव का अभिषेक करें। रोज़ एक महीने तक करेंगे तो जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। भगवान शिव को धतूरा भी चढ़ाएं। कर्क राशि के लोग कल शक्कर मिला हुआ दूध भगवान शिव को चढ़ाएं, साथ ही आंकड़े के फूल भी अर्पित करें। सिंह राशि के लोग कल लाल चंदन के जल से शिव जी का अभिषेक करें और शिव अमृतवाणी सुनें, इससे हर मनोकामना पूरी होगी। कन्या राशि के लोग कल भांग मिले जल से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए, इससे कोई बीमारी नहीं होगी और सारी प्रॉब्लम्स अगर होंगी तो डॉक्टर को दिखाते रहिए, इलाज आपको मिलेगा। ये तो छह राशियों के बारे में मैंने बताया, लेकिन बाकी की छह राशियों को सावन के चौथे सोमवार यानी कि कल शिव जी का अभिषेक कैसे करना है वो आगे इसी शो पर बताने वाली हूँ। अभी एक और ज़रूरी जानकारी, शो जारी है, जल्दी से आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल क्या है ध्यान से सुनिए। क्या बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता? बच्चे कमज़ोर हैं, उन्हें सही गाइडेंस देने के साथ साथ किसी ज़रूरतमंद बच्चे का बेटा या उसको बेटी मानते हुए बुक्स का दान करें, कपड़े और फीस दे के मदद करें, आपका बच्चा भी पढ़ाई में आगे बढ़ने लगेगा। कल है सावन का चौथा सोमवार और कल राशि के हिसाब से आपको क्या करना है, कैसे करना है, कैसे शिव जी को प्रसन्न करना है, ये लगातार बता रही हूँ। छह राशियों की बात तो मैंने आपको बता दी, इन्फॉर्मेशन दे दी। अब तुला से लेकर मीन राशि यानी कि जो बची हुई छह राशियां हैं, इनको कल क्या करना है आप जान लीजिए। तुला राशि के लोग कल भगवान शिव का गाय के घी और इत्र या सुगंधित तेल से अभिषेक करें, साथ ही केसर मिश्रित मिठाई का भोग लगाएं। इससे इनके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। वृश्चिक राशि वाले लोग कल आप शहद मिश्रित जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें, जल्दी ही आपको सारे काम बनेंगे। शहद ना हो तो शक्कर का यूज भी आप कर सकते हैं। धनु राशि के लोग कल दूध में केसर मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए, साथ ही शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। मकर राशि के लोग कल तिल्ली के तेल से शिव जी का अभिषेक करेंगे तो आपको हर काम में सफलता मिलेगी। भगवान शिव को बिलपत्र भी चढ़ाएं। कुंभ राशि के लोग कल से पूरे सावन महीने में आपको नारियल के पानी या सरसों के तेल से भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए, इससे इन्हें धन लाभ होगा। मीन राशि के लोग कल पानी में केसर मिलाकर आपको भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। शिव जी तो भोले हैं, उनको प्रसन्न करने के लिए मन में सच्चा भाव होना चाहिए। साथ ही आप छोटा सा भी उपाय कर लेंगे तो भोले भंडारी खुश हो जाते हैं। जैसे अनाज की बात ही ले लीजिए, महादेव को तरह तरह के अनाज अर्पित करने का विधान है, लेकिन आपको सावन के चौथे सोमवार के दिन किस संकट के लिए कौन सा अनाज चढ़ाना है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। तो आइए आपको इसकी जानकारी देती हूँ। भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है, तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है, जौ अर्पित करने से सुख में वृद्धि होती है, भगवान शिव को गेहूं चढ़ाने से संतान वृद्धि होती है। ये सभी अन्न भगवान को अर्पण करने के बाद ज़रूरतमंदों को ज़रूर दान करना चाहिए। अभी तो शो पर बहुत सारी बातें करनी है, लेकिन आपको एक स्पेशल चीज़ दिखाती हूँ।
जब भी कंप्लीट लुक की बात आती है तो उसमें आपके आउटफिट्स, आपकी ज्वेलरी, आपका मेकअप, आपका हेयर do सब कुछ इंक्लूड होता ही है, लेकिन अगर उसके साथ एक बैग, पर्स या पोटली ना हो तो वो आपका लुक अधूरा ही होता है। और ऐसे में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पोटली के पर्स के क्या कुछ खास डिज़ाइंस हैं, ये भी आपको दिखा देती हूँ। बहुत खूबसूरत कलेक्शन यहाँ पर है, वो आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर खास तौर पर गुजराती पोटलीज ये हैं और क्योंकि ये सभी जो पोटलीज होती हैं अलग-अलग कलर्स में होती हैं, जिसमें आपको green, blue, red, orange, pink, बहुत सारे ब्राइट कलर्स आपको मिलेंगे।
ये आप किसी पूजा के लिए या अपने किसी फंक्शन के लिए या फिर आप ब्राइड्स भी इसको कैरी कर सकती हैं, उस तरह के आप यहाँ पे लुक देखेंगे। और ख़ासतौर पे गुजराती लुक यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश आप देखेंगे। इस तरह की जो चेन्स होती हैं वो भी बहुत खूबसूरत लगती हैं। इसमें आप देखेंगे कि सिल्वर और गोल्डन दोनों ही लुक है। यहाँ पर आपको पर्ल लुक भी दिखेगा और गोल्डन लुक भी दिखेगा। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा गुजराती लुक नहीं पसंद करती और एक वेस्टर्न लुक की ओर जाना चाहती हैं तो यहाँ पर आपको बहुत खूबसूरत से क्लचेस भी दिखेंगे। यहाँ पर क्लचेस की खास बात यह है कि आप कोई भी ड्रेस कैरी करें उसके अकॉर्डिंग आप अपने मैचिंग का क्लच कैरी कर सकते हैं। जैसे आपको पिंक यहाँ पर दिखेगा, ब्लैक दिखेगा, इस तरह का आपको डार्क ब्लू कलर्स भी दिखेंगे, ग्रे कलर आपको मिलेगा, मरून कलर आपको मिलेगा। और अगर आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते इसमें और सोचते हैं कि कोई भी एक क्लच ले लिया जाए तो आपके पास गोल्डन या सिल्वर दोनों ही तरह के ऑप्शंस हैं। आप इस तरह के क्लचेस को कैरी कीजिए। ये देखिए इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे और इसको कैरी करने के बाद आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप किस तरह से कौन सी ड्रेस को आप क्या क्या क्लच कैरी करें। गोल्डन और सिल्वर हर एक ड्रेसेस पे खूबसूरत ही लगेंगे। कुछ इस तरह के पाउचेस भी आपको मिलेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर आपको पोटली का ही एक दूसरा साइज़ होगा और इस तरह से जो इसकी चेन होगी वो देखिए इस तरह से गोल्ड में रखी गई है। और यहाँ पर आप अलग-अलग कलर्स में अगेन ये जो मैंने आपको पीस दिखाया ये गोल्डन में है। इसके अलावा आपको यहाँ पर पिंक शेड दिखेगा, रेड शेड आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और इसमें ही अगर आप पोटली पोटली शेड्स के अलावा अगर आप थोड़ा सा आ, बड़े बैग्स की तरफ जाते हैं तो आपको उसका भी बहुत खास कलेक्शन दिखेगा। ये देखिए इस तरह के आपको गुजराती लुक के बैग्स दिखेंगे जिनमें अलग-अलग कलर्स तो मिलेंगे ही, लेकिन ख़ास तौर पे ये सभी जो कॉम्बिनेशन रखे जाते हैं ये सोच ये इस बात का ख्याल रखा जाता है कि आप कोई भी ब्राइट कलर पहनेंगे तो वो खूबसूरत होगा। थोड़े से अगर आप बड़े पर्स कैरी करना चाहें तो इस तरह से ब्लैक के साथ आप कंबाइन कर सकते हैं गोल्डन और सिल्वर लुक को। और अगेन लेकिन सबसे ज़्यादा जो पसंद किए जाते हैं वो अगेन पोटली लुक ही है। यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर्स में मिलेगा। जो बेस कलर रखा जाता है वो लाइट होता है। अगर ख़ासतौर पे गुजराती पोटली की बात करें तो उसमें उसके साथ आप एक किसी भी पॉम पॉम लुक के साथ आप एक लुक क्रिएट कीजिए और उसके बाद आप देखेंगे कि बहुत खूबसूरत तो लगेंगे ही, साथ ही साथ आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस भी होंगे जिनके साथ आप खुद को ये कैरी कर सकें।
अब आज का तीसरा महा उपाय क्या है आपको बताती हूँ। क्या आपके काम में बाधा आ रही है? काले घोड़े को एक किलो काले चने शुक्रवार को खिलाएं और शनिवार को उसके दाएं पैर से घोड़े की नाल लेकर शनिवार को ही अपने घर के मेन दरवाजे पर यू की शेप में लगा दें।
आपको कल शिव जी की पूजा भी करनी है, वो भी सुबह सुबह। सावन के चौथे सोमवार शिव की पूजा करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मैं आपको हर सोमवार से एक दिन पहले ही शिव जी की पूजा का पूरा विधान बता देती हूँ, ताकि अगले दिन आपसे कहीं कोई गलती ना हो। आपको कल सावन के चौथे सोमवार को कैसे पूजा करनी है ये भी जान लीजिए। सावन में भगवान शिव को रोज पूजा करने से पुण्य फल प्राप्त होते हैं। भगवान शिव की पूजा इस विधि से करें। सुबह और शाम नहाने के बाद सफ़ेद कपड़े पहन के शिव जी के साथ माता पार्वती, गणेश जी, कार्तिकेय जी और नंदीगण की पूजा करें। पूजा में सवेरे ईस्ट डायरेक्शन और शाम के समय पश्चिम डायरेक्शन की ओर देखें। शिव परिवार को पंचामृत यानी कि दूध, दही, शहद, शक्कर, घी और जलधारा से स्नान कराएं। फिर गंध, चावल, चंदन, रौली, सफ़ेद फूल, बेलपत्र, सफ़ेद वस्त्र चढ़ाएं। शिव जी को प्रिय बेलपत्र, भांग, धतूरा भी पूजा में चढ़ाएं। सफ़ेद मिठाई या पकवानों का भोग लगाएं। पूजा के दौरान शिव के पंचाक्षरी ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। शिव जी की धूप और गाय के घी को दीप जलाकर पूजा आरती करें। पूजा के बाद शिव स्तोत्र, शिव तांडव स्तोत्र, शिव भजन करें। पूजा और जीवन में हुए सारे जाने अनजाने दोषों के लिए भगवान शिव से क्षमा मांगे, प्रसाद ग्रहण करें और बांटें। मेरी क्लास में आपका स्वागत है। आपकी हथेली पर एक जाल है। ये जाल आपके लिए जंजाल भी हो सकता है। वो कैसे, आइए समझाती हूँ। गुरु पर्वत, देखिए इंडेक्स फिंगर, ये वाला एरिया जो है यहाँ पर, इस एरिया के नीचे अगर जाल का साइन है, यहाँ पर अगर जाल का साइन है तो इंसान के ईगोइस्ट होने के, घमंडी होने के चांसेस होते हैं। दूसरों पर अधिकार जमाने की प्रवृत्ति उसमें होती है। अब अगर शनि पर्वत पर मिडिल फिंगर के नीचे जाल है, ऐसे जाल है, तो इसका क्या मतलब है? ऐसे लोगों में उदासीनता, निराशाजनक इनकी क्वालिटीज़ होती हैं। बहुत मेहनत करने पर भी सफलता मिलने के चांसेस इनके कम हो जाते हैं। अब अगर सूर्य पर्वत पर रिंग फिंगर के नीचे यहाँ पे जाल है, इस तरह से है, तो अक्सर घमंडी होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। सोच समझकर फैसले कम करते हैं, ये मशहूर होना चाहते हैं। अब यही बुध पर्वत लिटिल फिंगर के नीचे अगर जाल है, ऐसे है, तो फैसले लेने में बहुत समय लेते हैं ये लोग, रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं मानते हैं। अब अगर चंद्र पर्वत पर इस एरिया पर यहाँ पर जाल है, इस एरिया पर अगर जाल है, तो इसका मतलब एंग्जाइटी इन लोगों को ज़्यादा होती है, ज़्यादातर डिससेटिस्फाइड नेचर के होते हैं। और अगर शुक्र पर्वत पर जाल है, यहाँ पर जाल है, आपको दिख भी जाएगा बहुत सारे लोगों के से जाल होते हैं यहाँ पे, ऐसे लाइंस लाइंस इस तरीके से, तो ये लोग सनकी नेचर के होते हैं। इनकी संभावनाएं ऐसी होती है कि सनकी हैं, दूसरों पर बड़ी मुश्किल से ये लोग विश्वास करते हैं।
आज का चौथा महा उपाय क्या है, आइए आपको बताती हूँ। क्या आपको पैसों की तंगी आ रही है? ऐसे में शुक्रवार को 27 संतरे बच्चों को खिलाएं, ज़रूरतमंद बच्चों को खिलाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। विंड चाइम की आवाज़ कितनी स्वीट होती है। विंड चाइम को आप भी चाहें तो अपने घर में लगा सकते हैं और लगाना चाहिए भी, लेकिन अगर आपको विंड चाइम लगाने का सही तरीका नहीं पता तो फिर वो काम नहीं करेगी, आपके संकट दूर नहीं करेगी। तो क्या है सही तरीका, आइए बताती हूँ। देखिए, पांच छड़ वाली विंड चाइम को स्टडी रूम में लगाने से वहाँ के सभी वास्तु दोष समाप्त हो जाते हैं। बच्चे का पढ़ाई में मन लगता है, नंबर अच्छे आते हैं। सिक्स रॉड्स वाली विंड चाइम को ड्राइंग रूम में लगाने से पॉजिटिव एनर्जी निकलती है और पूरे घर में फैलती है। सात छड़ वाली विंड चाइम को आप बच्चों के कमरे में लटका सकते हैं, ये शुभ होती है, बच्चों की ग्रोथ अच्छी रहती है। आठ छड़ वाली विंड चाइम को आप ऑफिस के बाहर लगाना चाहिए, ये काम में मुनाफा लाने वाली होती है। अगर परिवार के सदस्यों को बार-बार निराशा का सामना करना पड़ रहा है तो ड्राइंग रूम में नौ छड़ वाली विंड चाइम को लगाना चाहिए। इससे हर फील्ड में जो भी आप करते हैं उसमें सफलता मिलती है। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। विंड चाइम की बात हो गई तो आपको विंड चाइम के मेटल के बारे में भी बताना चाहिए। अगर आपका घर नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट फेसिंग है तो आपको अपने घर में इस तरीके से विंड चाइम लगानी चाहिए जो एल्यूमिनियम की बनी हो। अगर आपका घर ईस्ट फेसिंग है तो आपको स्टेनलेस स्टील की या वुडन विंड चाइम लगानी चाहिए। अगर आपका घर साउथ ईस्ट, साउथ ये फेसिंग है तो आपको कॉपर की विंड चाइम लगानी चाहिए, या फिर आप गोल्डन कलर की विंड चाइम भी लगा सकते हैं। अगर आपका घर साउथ वेस्ट फेसिंग है या साउथ वेस्ट में विंड चाइम लगानी चाहिए तो ब्रास की लगाएं, या फिर आप मिट्टी की विंड चाइम भी लगा सकते हैं। और अगर आपका घर वेस्ट फेसिंग है तो आयरन की या ब्लैक कलर की विंड चाइम लगाएंगे तो बहुत फेवरेबल रहेगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, ज़रा आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें कल आप अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग कल हनुमान जी का टीका लेकर अपने माथे पर लगाइए। लक साथ दे रहा है आपका 74%। वृषभ राशि के लोग, काले रंग के जूते पहनिए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका कल के दिन 59%। मिथुन राशि के लोग, नॉनवेज फूड को आप अवॉइड कीजिए कल। लक साथ दे रहा है आपका 54%। कर्क राशि के लोग, कल गणपति जी की पूजा ज़रूर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 70%। सिंह राशि के लोग, कल खाने में सोयाबीन या कोई भी प्रोटीन आप ज़रूर लें। लक साथ दे रहा है आपका 62%।
कन्या राशि के लोग, बुराई करने से बचना चाहिए आपको। भाग्य साथ दे रहा है आपका 55 परसेंट। तुला राशि के लोग, हनुमान जी को याद करें, सब काम बनेंगे। लक साथ दे रहा है आपका 72 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, आप लोग गरीबों को दूध दान में दीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66 परसेंट। धनु राशि के लोग, घर के मंदिर को बिल्कुल साफ करें कल। किस्मत साथ दे रही है आपका 71 परसेंट। मकर राशि के लोग, सेब खाएं, गरीबों में बांटें, घर वालों को भी खिलाएं। लक साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, सोने से पहले हनुमान मंदिर में आरती करें। लक साथ दे रहा है आपका 77 परसेंट। और मीन राशि के लोग, आप लोग कल एक खास काम करें, चींटियों को आटा खिलाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 64 परसेंट। फेसबुक पर राधिका ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। बेसिकली राधिका जो भी काम करती हैं वो काम खराब हो जाता है, जिससे वो दुखी हैं और उपाय जानना चाहती हैं। राधिका, जब भी आप कोई नया काम शुरू करें तो गणेश स्तोत्र का पाठ करें। अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में काले गणपति को स्थापित करें, इससे आपकी प्रॉब्लम्स दूर होने लगेंगी। देर नहीं करते हैं, बताते हैं आपको आज का पांचवा महा उपाय शो के आखिर में। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या नज़र दोष या आप पे कहीं कोई नेगेटिविटी से बचने के लिए आपको क्या करना है? आप एक नींबू लेकर अपने ऊपर से सात बार उल्टा घुमाकर उतारें और इसको किसी भी पेड़ के नीचे दबा दें। देखिए आपकी परेशानी सॉल्व हो जाएगी। मैंने आपसे कल सावन के चौथे सोमवार पर बात करनी है, तो कल का शो आप ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत खास इन्फॉर्मेशन है। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। ओम नमः शिवाय।